Hello everyone, welcome to OnlyIAS। स्वागत है आप सभी का करंट अफेयर्स के हमारे एक न्यू लेक्चर में, जिसमें हम Science and Technology से रिलेटेड इस वीक के करंट अफेयर्स को डिस्कस करेंगे और साथ में इन टॉपिक से रिलेटेड Previous year questions को भी डिस्कस करेंगे। अब देखिए, ये सेक्शन हमारे एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से बहुत ही इंपॉर्टेंट है और स्पेशली आप प्रीलिम्स में देखेंगे तो लगभग 16 से 20 प्रश्न आपको इस सेक्शन से देखने को मिल जाते हैं। ओके, अब ये सेक्शन मैं समझता हूँ कि बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो साइंस बैकग्राउंड के नहीं होते, उनको ये टेक्निकल लगता है, लेकिन मैं आपको इजी लैंग्वेज में यहाँ समझाने का प्रयास करता हूँ। इतने सामान्य भाषा में मैं आपको सारी चीज़ें समझाता हूँ कि आपको ये सारे टॉपिक एक टाइम पर आकर अच्छे लगने लगेंगे। ठीक है, तो किसी भी कैंडिडेट को अगर डर लगता हो Science and Technology से तो आपको डरना नहीं है। जस्ट लेक्चर के साथ आप कंटिन्यू करें कुछ टाइम और देखिएगा आप इतने फैमिलियर हो जाएंगे साइंस के साथ ना कि आपको सारी चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आएंगी। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कौन-कौन से टॉपिक इस वीक हाईलाइटेड रहे हैं। तो सबसे पहली चीज यहाँ पर जो टॉपिक है वो द हिंदू से है और यहाँ पर आर्टिफिशियल फोटोसिंथेसिस के बारे में बताया गया था। आपने प्रकाश संश्लेषण के बारे में जरूर सुना होगा, इसी को आर्टिफिशियल तरीके से यहाँ किया जा रहा है। अब ये क्या होता है, इससे हम क्या अचीव करना चाहते हैं, ग्रीन हाइड्रोजन क्या होता है, इसको कहाँ उपयोग कर सकते हैं, गवर्नमेंट ने ग्रीन हाइड्रोजन को प्रोत्साहन देने के लिए कौन से प्रोग्राम चलाए हैं, इन सारी चीजों को हमें इसमें डिस्कस करना है। दूसरा टॉपिक हमने डाउन टू अर्थ से लिया है और ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है अगेन, क्योंकि इसमें एक ऐसे रिएक्टर की बात की गई है जिसके माध्यम से हम प्लास्टिक या फिर कार्बन डाइऑक्साइड को एक नए फ्यूल में कन्वर्ट कर सकते हैं। और आप जानते हैं कि क्लाइमेट चेंज बहुत ज़्यादा हो रहा है, हम बहुत ज़्यादा क्लाइमेट को नुकसान पहुंचा रहे हैं, तो ऐसे में सी ओ टू और प्लास्टिक का कन्वर्जन बहुत ही, अ, इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है। नेक्स्ट टॉपिक, अ, आपका इंडियन एक्सप्रेस से है और यहाँ पर विशोराट के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। वेरी शॉर्ट रेंज ये मिसाइल सिस्टम है। अब ये क्या होता है, इससे India को क्या-क्या बेनिफिट मिलेगा, किसने इसको डेवलप किया है, इन सारी चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं लेक्चर को एक छोटी सी इंफॉर्मेशन के साथ। यूपीएससी प्रीलिम्स 2023 काफ़ी ज़्यादा नज़दीक है, ऐसे में बहुत सारे एस्पिरेंट अपने रिवीजन पर फोकस कर रहे होंगे, लेकिन सिर्फ रिवीजन करना आपके लिए इनफ नहीं होता, आपको बहुत सारे टेस्ट भी यूपीएससी प्रीलिम्स के लिए लगाने होते हैं। और हम आपको बहुत सस्ते में ये टेस्ट सीरीज प्रोवाइड कर रहे हैं, जहां पर इसके ऑनलाइन प्राइस केवल 2000 रुपये हैं और ऑफलाइन प्राइस 4000 रुपये हैं। इसमें आपको टोटल 34 टेस्ट देखने को मिलते हैं, जिसमें 7 टेस्ट सी सेट के भी रहेंगे। इसमें आपको approach and mentorship session provide किया जाएगा, जिसके अंतर्गत हम आपको ये गाइड करेंगे कि कैसे आपको एक सब्जेक्ट को पढ़ना है या किस डायरेक्शन में आपको एक टॉपिक को प्रिपेयर करना है। अगर आप हमारे इस शेड्यूल को स्ट्रिक्टली फॉलो करते हैं तो आपको हम मल्टीपल रिवीजन करा देंगे आपके पूरे सिलेबस का, तो ये आपके कॉन्फिडेंस को काफ़ी ज़्यादा बढ़ाएगा। और साथ में करंट अफेयर्स एक चैलेंजिंग पोर्शन होता है यूपीएससी प्रीलिम्स में, तो हमने इस टेस्ट सीरीज में पिछले 1.5 साल के करंट अफेयर्स को भी इंक्लूड कर दिया है।
अब ये प्रोग्राम स्टार्ट हो रहा है फिफ्टींथ जनवरी 2023 से और इसमें हिंदी एंड इंग्लिश दोनों ही बच्चे एनरोल कर सकते हैं। तो अगर आपको कोई क्वेरी हो फर्दर इस प्रोग्राम के बारे में, आप हमें कॉल कर सकते हैं इस नंबर पर और आप हमें मेल भी ड्रॉप कर सकते हैं इस आईडी पर, ठीक है। चलिए वापस आते हैं लेक्चर पर और समझते हैं अपने पहले टॉपिक को, that is artificial photosynthesis, ठीक है। अब ये न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि एक स्टडी पब्लिश हुई है रिसेंटली और उन्होंने एक ऐसा वे बताया है जिसके माध्यम से हम आर्टिफिशियल फोटोसिंथेसिस रिएक्शन की इफिशियंसी को बढ़ा सकते हैं। अब यहाँ देखिए दो तीन टर्म है, एक तो है आर्टिफिशियल, हिंदी में इसको बोलेंगे कृत्रिम। अब आर्टिफिशियल क्या है? कोई भी ऐसी चीज जो ह्यूमन मेड हो, जिसको मैन ने बनाया हो, ठीक है। उसके बाद फोटोसिंथेसिस, अच्छा विमेन परेशान ना हो, मैंने मैन का शब्द का यूज कर लिया तो ये पितृसत्तात्मकता ना सोचें आप लोग। तो फोटोसिंथेसिस की बात करें, फोटोसिंथेसिस प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया होती है जिसके माध्यम से पौधे अपना भोजन बनाने का काम करते हैं, ठीक है। आपने एक रिएक्शन जरूर पढ़ी होगी सिक्स सेवन क्लास में, वहां पर एच टू ओ का यूज किया जाता है, साथ में कार्बन डाइऑक्साइड और सनलाइट में पौधे क्या करते हैं, इससे अपना भोजन बनाते हैं ग्लूकोज में, सॉरी, ठीक है। तो ग्लूकोज यहाँ पे बना लिया जाता है और साथ में ऑक्सीजन रिलीज हो जाती है, ओके। तो इस तरीके की ये रिएक्शन आप लोगों ने जरूर देखी होगी। अब इसी रिएक्शन को यदि हम आर्टिफिशियल तरीके से करें तो ये बन जाता है आर्टिफिशियल फोटोसिंथेसिस रिएक्शन। लेकिन इसको हम कर क्यों रहे हैं? बेसिकली ऑब्जेक्टिव क्या है इसको आर्टिफिशियल करने का? ऑब्जेक्टिव है ग्रीन हाइड्रोजन को बनाना, ठीक है। अब ग्रीन हाइड्रोजन हमारे लिए इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि क्लाइमेट चेंज बहुत ज़्यादा हो रहा है। ऐसे में हम ट्रेडिशनल फ्यूल्स का यूज़ बहुत लंबे समय तक नहीं कर सकते। आप नॉर्मल कोल का यूज़ नहीं कर सकते, आप नॉर्मल जो ऑयल यूज़ कर रहे हैं, पेट्रोलियम प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हैं, उनका यूज़ लंबे समय तक नहीं कर सकते, वरना एनवायरनमेंट पर बहुत ज़्यादा निगेटिव इंपैक्ट पड़ेंगे। आज भी आप देखते हैं कि क्लाइमेट चेंज इतना ज़्यादा हो चुका है कि एक्सट्रीम, अ, क्लाइमेट इवेंट्स हो रहे हैं, ठीक है। आप टेम्परेचर को देखिए, कहीं पर बहुत ज़्यादा हो जाता है। इस बार तो उ-, अ, जो हमारे India का राजस्थान है वहाँ पर भी बर्फ़ देखी गई है, तो इतनी ज़्यादा ठंड हो रही है। तो ये सब क्लाइमेट चेंज के प्रभाव हम लोग महसूस कर रहे हैं। सो इसीलिए हम आर्टिफिशियल फोटोसिंथेसिस के माध्यम से हाइड्रोजन को बनाने वाले हैं और इस प्रोसेस को हम फोटो कैटालिसिस भी कहते हैं। फोटो कैटालिसिस प्रोसेस या फिर आर्टिफिशियल फोटोसिंथेसिस प्रोसेस में हम लोग वाटर को स्प्लिट करते हैं ऑक्सीजन और हाइड्रोजन में और साथ में यहाँ पर सनलाइट का यूज किया जाता है, ठीक है। तो सिंपल प्रोसेस क्या होगा इसमें, एच टू ओ होगा, हाइड्रोजन से इसको अलग कर लेंगे और साथ में ऑक्सीजन यहाँ पर अलग हो जाएगा। इस तरीके से ये प्रोसेस काम करेगा।
अब देखिए, हम लोग इसको डिस्कस इसलिए कर रहे हैं क्योंकि यूपीएससी के Previous year क्वेश्चन में एक 2010 का क्वेश्चन पूछा हुआ है हाइड्रोजन फ्यूल सेल व्हीकल के बारे में। इसमें पूछा है कि इसके एग्जॉस्ट में क्या निकलता है, ठीक है। अब देखिए, हाइड्रोजन फ्यूल पर क्वेश्चन बहुत पहले पूछा गया है और तब से लेकर रिपीटेशन नहीं हुआ है क्वेश्चन का। और रिसेंटली गवर्नमेंट जिस तरीके से हाइड्रोजन पर फोकस कर रही है, उन्होंने नेशनल हाइड्रोजन मिशन को भी लॉन्च किया है, तो संभावना है कि यहाँ से एक क्वेश्चन जरूर पूछा जा सकता है, रिपीट हो सकता है क्वेश्चन, क्योंकि यूपीएससी में पुराने क्वेश्चन कहीं ना कहीं रिपीट जरूर होते हैं, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं हाइड्रोजन की कि आखिर हाइड्रोजन का प्रोडक्शन किया कैसे जाता है। बाद में समझेंगे कि ग्रीन हाइड्रोजन ये कैसे बनेगी। देखिए, जो परंपरागत तरीका है हाइड्रोजन को जनरेट करने का वो है इलेक्ट्रोलिसिस। इलेक्ट्रोलिसिस प्रोसेस, जैसा कि इसका नाम ही सजेस्ट कर रहा है कि यहाँ पर हम इलेक्ट्रिसिटी का यूज कर रहे होंगे, ठीक है, तो इलेक्ट्रिसिटी का हम यहाँ पर यूज कर रहे हैं। तो इसमें किया क्या जाता है, बेसिकली वाटर में हम इलेक्ट्रिसिटी का यूज करते हुए वाटर को हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन में ब्रेक डाउन कर लेते हैं और उससे हमें हाइड्रोजन प्राप्त हो जाता है। तो जो हमने रिएक्शन अभी देखी थी ना पीछे, एच टू ओ से आपने हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को कन्वर्ट कर लिया, तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, आप इसके लिए इलेक्ट्रिसिटी का भी यूज कर सकते हैं। अब ये हाइड्रोजन ग्रीन हाइड्रोजन कब कहलाएगा? ग्रीन हाइड्रोजन ये तब कहलाएगा जब हम इलेक्ट्रोलाइजर और इलेक्ट्रिसिटी दोनों को ग्रीन सोर्स से प्राप्त करें। लाइक यहां पर देखिए इलेक्ट्रोलाइजर, ये दिखाई दे रहा होगा आपको इमेज में, ये इलेक्ट्रोलाइजर है। इलेक्ट्रोलाइजर एक ऐसा उपकरण है जिसके माध्यम से हम एच टू ओ को हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में ब्रेक करते हैं। अब देखिए इसमें जो चीजें प्रयोग हुई हैं उसमें कार्बनिक सोर्स नहीं होना चाहिए, ठीक है, पहली बात तो ये है। और दूसरा, जो इसमें आप इलेक्ट्रिसिटी का यूज कर रहे हैं वो इलेक्ट्रिसिटी भी ग्रीन एनर्जी पर बेस्ड होनी चाहिए। लाइक इलेक्ट्रिसिटी कई तरीके से बनती है, आप देखने, आप देखेंगे कि कोल से भी हम इलेक्ट्रिसिटी का जनरेशन करते हैं, लेकिन ये ग्रीन एनर्जी तो नहीं है, तो ऐसे में हम इसको एलिमिनेट करेंगे। अब हम क्या करेंगे, हम न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी पर बेस्ड एनर्जी को यूज करेंगे। इलेक्ट्रिसिटी तो हम न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी से भी बना सकते हैं, न्यूक्लियर रिएक्टर से बना सकते हैं। तो न्यूक्लियर रिएक्टर से बनी हुई इलेक्ट्रिसिटी को जब आप इस इलेक्ट्रोलाइजर को चलाने के लिए यूज करेंगे तो इसको हम कहेंगे कि ये हमारा ग्रीन हाइड्रोजन प्राप्त होगा। तो कहने का मतलब ये है, ग्रीन हाइड्रोजन तब बनता है जब आपका इलेक्ट्रोलाइजर और साथ में आपकी इलेक्ट्रिसिटी दोनों ग्रीन सोर्स से बनी हुई हो, ठीक है। अब India में अगर हाइड्रोजन प्रोडक्शन की बात करें तो इसके लिए जो प्रोसेस यूज होता है वो है स्टीम रिफॉर्मिंग। और इस प्रोसेस के अंतर्गत हम करते क्या है, मीथेन और वाटर को मिक्स करते हैं लगभग 800 से 900 डिग्री सेंटीग्रेड पर, और यहाँ एटमॉस्फेरिक प्रेशर रहता है लगभग 20 टू 30। और इसके माध्यम से हमें बाय प्रोडक्ट क्या मिलेगा, देखिए इसमें हमने क्या किया, एच टू ओ यानी कि पानी को लिया और साथ में मीथेन को ले लिया। अब यहाँ बाय प्रोडक्ट के रूप में हमें दो चीजें मिल रही हैं, एक तो हाइड्रोजन मिलेगा और साथ में कार्बन मोनोऑक्साइड मिलेगा। अब देखिए रिएक्शन में ही जब कार्बन का एक प्रोडक्ट आ रहा है तो आप इसको कह सकते हैं कि ये ग्रीन हाइड्रोजन है। आंसर is no, यहाँ तो कार्बन प्रोडक्ट निकल रहा है बाय प्रोडक्ट के रूप में। तो इसीलिए हम अपने हाइड्रोजन प्रोडक्शन को कहते हैं ग्रे हाइड्रोजन प्रोडक्शन, ठीक है।
अब इसी को हमें ग्रीन में कन्वर्ट करना है। अब ग्रीन में कन्वर्ट करने के लिए आपको आर्टिफिशियल फोटोसिंथेसिस प्रक्रिया का पालन करना पड़ेगा और इसके लिए फोटो कैटलिस्ट की जरूरत होगी। फोटो कैटलिस्ट ये जो प्रोसेस है ये फोटोसिंथेसिस से इंस्पायर्ड है, मतलब प्लांट जिस तरीके से अपने लिए एनर्जी बनाते हैं ना, उसी तरीके से हम भी यहाँ एनर्जी बनाने का काम करेंगे। अब इसमें होगा क्या, देखिए अब हम पत्तों का तो यूज नहीं कर सकते, तो बेसिकली हम करेंगे क्या, हम यहाँ सेमीकंडक्टर का यूज करेंगे। इस सेमीकंडक्टर को डुबा दिया जाएगा पानी के अंदर। अब वो पानी किसी भी प्रकार का हो सकता है, वो सादा पानी हो सकता है, वो नमकीन पानी हो सकता है, ठीक है, समुद्र का जल भी हो सकता है। तो किसी तरीके के जल को भी आप यूज कर सकते हैं। उसमें आप सेमीकंडक्टर को डुबा देंगे, फिर सेमीकंडक्टर पर ये जो आपका सन दिखाई दे रहा है, सन की रेज आएंगी और इस रेज के माध्यम से जब फोटोन इससे टकराएंगे तो उस फोटोन से हाइड्रोजन का ब्रेकडाउन हो जाएगा। तो जो जल है वो हाइड्रोजन और O2 में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। ये हमारा प्रोसेस यहाँ चल रहा होता है, इसी को थ्योरी में मैंने लिख दिया है। तो सेमीकंडक्टर का यूज होगा, फिर इसमें आप फ्रेश वाटर या सी वाटर किसी का भी यूज कर सकते हैं। फिर जैसे ही आपके फोटोन्स स्ट्राइक करेंगे वाटर में, वैसे ही यहाँ पर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में ये ब्रेक हो जाएगा और आप ग्रीन हाइड्रोजन प्राप्त कर लेंगे। सिंपल प्रोसेस है। अब इससे देखिए फायदा ये है कि हमारे अर्थ पर अबंडेंट मात्रा है जल की और साथ में आप कह सकते हैं कि सनलाइट की भी, ठीक है ना। तो यहाँ सनलाइट हमें आसानी से मिल जाती है, हमें वाटर आसानी से मिल जाता है, तो आप कितनी भी मात्रा में इस हाइड्रोजन को प्राप्त कर सकते हैं और आपके लिए फ्यूल बहुत ईजी हो जाएगा, बहुत सस्ता हो जाएगा। ओके, तो ये इसका बेनिफिट है। अच्छा, एक और प्रक्रिया है जिसके माध्यम से आप वाटर को स्प्लिट कर सकते हैं, उसका नाम है फोटो इलेक्ट्रोकेमिकल, ठीक है। अब ये प्रोसेस भी आपको ध्यान रख लेनी है कि अगर प्रीलिम्स में कोई क्वेश्चन पूछ ही लिया जाए कि हाइड्रोजन गैस बनाने के लिए कौन-कौन सी प्रक्रियाओं का आप यूज कर सकते हैं, तो उसमें एक है पीईसी। इसकी एफिशिएंसी तो हालांकि हायर होती है, लेकिन इको फ्रेंडली ये नहीं होता है और इसको बड़ी मात्रा में आप नहीं बना सकते, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। अब आर्टिफिशियल फोटोसिंथेसिस के बेनिफिट भी देख लीजिए। सबसे पहला तो लोअर दी कॉस्ट, ठीक है, तो हाइड्रोजन की कॉस्ट बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी, आप इसको आसानी से यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद ये ग्रीन एनर्जी का सोर्स रहेगा, आपको किसी भी तरीके से एनवायरनमेंट पर निगेटिव इंपैक्ट इसके देखने को नहीं मिलेंगे। दूसरा, इसके रिसोर्स बहुत इजीली अवेलेबल हैं, है ना, ये भी हो सकता है। और नेट जीरो की हम यहाँ पे बात कर लेंगे, India ने 2070 तक नेट जीरो का कमिटमेंट किया हुआ है, तो ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि हम कुछ ऐसी प्रक्रियाओं का पालन करें जिससे कि हम अपने कार्बन एमिशन को कम कर सकें, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चीज जो हमें डिस्कस करनी है वो है नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन, और ये आपके एग्जाम, एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सीधे सीधे क्वेश्चन यहाँ पे फैक्चुअल फॉर्म में पूछे जा सकते हैं। रिसेंटली हमारी यूनियन कैबिनेट ने नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन को लॉन्च किया है। लगभग बीस हजार करोड़ रुपए का इसमें इन्वेस्टमेंट किया गया है। इसके लिए नोडल मिनिस्ट्री जो है ये आपको ध्यान में रखनी है, ministry of new and renewable energy है, और इसके ऑब्जेक्टिव्स ध्यान में रख लीजिएगा। दो तीन ऑब्जेक्टिव हैं। पहला तो हम अपनी गैस को क्लीन करेंगे। हाइड्रोजन गैस अभी तक हमारी ग्रे है, हम ग्रीन करना चाहते हैं उसको, और क्लीन करने के लिए अब देखिए करना क्यों है, अब जानते हैं क्लाइमेट चेंज का प्रभाव हो रहा है, बहुत ज़्यादा हमारे पॉल्यूटेंट्स एनवायरनमेंट में जा रहे हैं, तो उसी के लिए हमें क्लीन चाहिए। दूसरा चीपर होना चाहिए। देखिए हम चाहते हैं कि हम हम एनर्जी सिक्योरिटी को प्राप्त करें। एनर्जी सिक्योरिटी का मतलब होता है ट्वेंटी फोर इंटू सेवन सभी को इलेक्ट्रिसिटी मिले और ये अफोर्डेबल प्राइस पर मिलनी चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि कोई एक पर्टिकुलर जो ग्रुप है Society का वही हाइड्रोजन को यूज़ कर रहा है, बाकी लोग नॉर्मल ट्रेडिशनल फ्यूल का यूज़ कर रहे हैं। ठीक है, तो हमें यहाँ क्या करना है, सबका साथ सबका सबका विकास लेकर चलना है। उसके बाद हम चाहते हैं कि बहुत सारी इंडस्ट्रीज में इसको ऑल्टरनेटिव फ्यूल की तरह यूज़ किया जाए, है ना, ट्रेडिशनल फ्यूल को हम एलिमिनेट करना चाहते हैं। उसके बाद अल्टीमेटली हम इसका एक्सपोर्ट भी करना चाहते हैं। देखिए एनवायरनमेंट एक ऐसी समस्या है जिसको एक पर्टिकुलर कंट्री सॉल्व नहीं कर सकती, ठीक है। तो एनवायरनमेंट की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको कोऑपरेशन करना पड़ेगा। ऐसे में यदि आप न्यू टेक्नोलॉजी लेकर आ रहे हैं तो उसका प्रसार आप दूसरे देशों में भी करिए। तो भारत अदर developing countries में भी अपने इस हाइड्रोजन प्रोजेक्ट को लगा सकता है, वहां से हमें इनकम भी प्राप्त होगी, हम वहां पर एम्प्लॉयमेंट का जनरेशन भी कर सकते हैं। तो बहुत सारे इसके बेनिफिट आपको देखने को मिलेंगे। Now most important thing, इसका एक और जो ऑब्जेक्टिव है, हम प्रतिवर्ष ग्रीन हाइड्रोजन के रूप में लगभग पांच एमएमटी हाइड्रोजन प्राप्त करना चाहते हैं। एमएमटी मतलब मिलियन मीट्रिक टन। और हमने ऑब्जेक्टिव रखा हुआ है कि 2030 तक हमारा जो रिन्यूएबल एनर्जी का सोर्स है वो 125 गीगावाट रहेगा। आप देखिए मेंस में कई बार रिन्यूएबल एनर्जी पर क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, आप पेपर थ्री उठाकर देखिएगा, बहुत क्वेश्चन आपको रिन्यूएबल एनर्जी पे मिलेंगे। चार से पांच क्वेश्चन पिछले दस सालों में मिलेंगे, ठीक है। अब मैं आपको एक डेटा भी दे देता हूं, और ये डेटा मैं आपको दे रहा हूं फरवरी 2022 का, and that is very very important. यदि हम अपने इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन की बात करें तो इसके लिए दो तीन चीजें आपको ध्यान रखनी है कि हमारी टोटल इलेक्ट्रिसिटी का 51.5% डिपेंडेंट है कोल पर। उसके अलावा यदि रिन्यूएबल एनर्जी की बात करें तो 27% रिन्यूएबल एनर्जी से आता है और 6.3% नेचुरल गैस से आता है, ठीक है। अब ये डेटा आप एग्जाम में सीधे सीधे यूज कर सकते हैं, ठीक है। मेंस में कहीं भी आपको इंट्रोड्यूस करना हो इन फैक्ट्स के साथ आप इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। ये फरवरी 2022 तक की स्थिति है, ऑफिशियल डेटा है। चलिए आगे बात करें दूसरे टॉपिक की। अब ये टॉपिक आपका यहाँ एंड हो गया है, नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है new reactor powered by sun. अब देखिए एक नया रिएक्टर बनाया गया है जिसको सन की एनर्जी के द्वारा चलाया जाएगा और ये कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के रिसर्चर्स ने बनाया है। इन्होंने एक ऐसा सिस्टम डेवलप किया है जिसमें प्लास्टिक वेस्ट और ग्रीन हाउस गैस जैसे कार्बन डाइऑक्साइड को हम सस्टेनेबल फ्यूल में कन्वर्ट कर देंगे और साथ में अदर वैल्यूएबल प्रोडक्ट भी इससे बना सकते हैं। और इसके लिए आपको कोई इलेक्ट्रिसिटी की जरूरत नहीं है, आप सीधे सनलाइट में ऐसा कर सकते हैं। So that is very very interesting thing. अब ये क्या यूज़ क्या होंगे इसके, आप लोग जानते हैं कि वही सेम चीज़ है, एनवायरनमेंट पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा हो रहा है, आप उसको कंट्रोल करना चाहते हैं तो ऐसे मेजर्स आपको लेने ही पड़ेंगे। तो इससे दो तीन बेनिफिट हैं। एक तो आपकी सस्टेनेबल इकोनॉमी को यहाँ प्रोत्साहन मिलेगा। सस्टेनेबल इकोनॉमी का मतलब होता है कि हमारी इकोनॉमी का संचालन कुछ इस तरीके से होना चाहिए कि हम एनवायरनमेंट को पॉल्यूट ना करें, ठीक है, वो हमारा कम से कम रहना चाहिए, ना के बराबर रहना चाहिए। दूसरा सर्कुलर इकोनॉमी। सर्कुलर इकोनॉमी का कॉन्सेप्ट आपका ये कहता है कि हम चीज़ों को ऐसे ही बर्बाद ना करें, हम रिसाइकल करने की कोशिश करें, ठीक है, जो हमारे संसाधन हैं उसका मिसयूज ना करें। तो ये सर्कुलर इकोनॉमी का कॉन्सेप्ट है, तो इसको भी ये प्रोत्साहन देगा न्यू रिएक्टर। अब क्या ऐसा है कि हमारे पास पहले ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं थी? बिल्कुल ऐसा नहीं है, पहले भी हम कार्बन डाइऑक्साइड को किसी और चीज़ में कन्वर्ट कर सकते थे, प्लास्टिक को भी हम दूसरे प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर सकते थे। तो इन्होंने ऐसा न्यू क्या कर दिया? देखिए इन्होंने जो न्यू किया है ना, वो है इंटीग्रेटेड रिएक्टर का निर्माण। पहले जो रिएक्टर हुआ करते थे वो अलग-अलग है, मतलब कोई एक ऐसा पर्टिकुलर रिएक्टर है जिसमें हम सिर्फ प्लास्टिक को कन्वर्ट करते हैं, दूसरा एक रिएक्टर है जिसमें हम कार्बन डाइऑक्साइड को कन्वर्ट करते हैं। इन्होंने दोनों को इंटीग्रेट कर दिया और इसमें दो सेपरेट कंपार्टमेंट बना दिए, दो अलग-अलग कमरे बना दिए, जिसमें प्लास्टिक को भी हम रिसाइकल कर देंगे और ग्रीन हाउस गैस को भी किसी और प्रोडक्ट में चेंज कर देंगे। अब यहाँ देखिए काम कैसे करता है। देखिए यहाँ दो कंपार्टमेंट आपको दिखाई दे रहे होंगे, ये अलग-अलग, ठीक है, तो इस तरीके से इसमें काम किया जाता है। अब मैं आपको एक्चुअल में ये रिएक्टर दिखाता हूँ। देखिए ये रिएक्टर है। अब रिएक्टर सनलाइट में काम करेगा। सनलाइट को अब्जॉर्ब करने के लिए आपको कोई ना कोई मटेरियल यहाँ यूज करना पड़ेगा। जैसे अगर आपने सोलर सेल देखा होगा तो सोलर सेल में भी लाइट को अब्जॉर्ब किया जाता है, और इस लाइट को अब्जॉर्ब करने के लिए आप कुछ ना कुछ मटेरियल का यूज करते हैं। और ये मटेरियल क्या होता है, अभी तक जो ट्रेडिशनल सेल आप देखते हैं उसमें ये मटेरियल होता है सिलिकॉन, ठीक है। अब हम यहाँ इस रिएक्टर में बहुत सारे मटेरियल का यूज कर सकते हैं, लेकिन हमने सिलिकॉन को अभी तक इसमें यूज नहीं किया है। हमने यहाँ पर यूज किया है परवोजकाइट, ठीक है, परवोजकाइट नाम का एक मटेरियल है, इसको हमने यहाँ पर यूज किया है और ये कैटलिस्ट के रूप में काम करेगा। अब फ्यूचर में अगर देखिए सोलर सेल बनाए जाएंगे तो उन सोलर सेल में भी इस मटेरियल को हम यूज कर सकते हैं। अब यहाँ ये मटेरियल एक कैटलिस्ट का काम करता है। कैटलिस्ट का मतलब होता है रिएक्शन की गति पर नियंत्रित करना, ठीक है, उसकी गति को बढ़ा देना। तो कैटलिस्ट के माध्यम से हम इस रिएक्शन के एंड प्रोडक्ट को बदल सकते हैं। मान लीजिए कार्बन डाइऑक्साइड से आपको अगर सिन एनर्जी बनानी है या फिर आप कार्बन मोनोऑक्साइड बनाना चाहते हैं या और कोई प्रोडक्ट बनाना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको करना क्या है, आपको कैटलिस्ट को चेंज करना है। अब देखिए पिक्चर में समझिए, इजीली समझ में आएगा। ये एक कैटलिस्ट मटेरियल है, यहाँ पर आप जो देख रहे हैं जहां पर सनलाइट पड़ रही है, ये कैटलिस्ट मटेरियल है।
इस मटेरियल में हमने अभी देखा कि हमने किसका यूज़ किया था, परवोस्काइट का यूज़ किया था। लेकिन अगर आप इसको चेंज कर दें, आप इसमें सिलिकॉन का यूज़ कर लें, आप किसी और मटेरियल का यूज़ कर लें, तो जैसे जैसे मटेरियल हम चेंज करते जाएंगे ना, रिएक्शन भी चेंज होती जाएगी और जो हमें प्रोडक्ट मिलेगा वो भी चेंज होता जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे प्लास्टिक को हम यूज़ कर रहे हैं चेंज करने के लिए, कार्बन डाइऑक्साइड को हम यूज़ कर रहे हैं। ठीक है, अब यहाँ चेंज किस किस तरीके से किया जा सकता है, देखिए इस रिएक्टर का हमने प्रयोग किया था नॉर्मल टेम्परेचर पर और नॉर्मल प्रेशर पर, तो हमने ये फाइंड किया कि जो हमारी प्लास्टिक बोटल्स होती हैं या फिर कार्बन डाइऑक्साइड होती हैं, उन्हें हम कई डिफरेंट टाइप के, अ, फ्यूल्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे इसमें एक एग्जांपल हो सकता है कार्बन मोनोऑक्साइड, उसके बाद सिन गैस में आप इसको बदल सकते हैं, आप इसको फॉर्मेट में बदल सकते हैं, ग्लाइकोलिक एसिड में बदल सकते हैं। बस ऐसे ही नाम याद रख लीजिएगा, ऐसे आपको फॉर्मूला वगैरह इसका को, कोई याद रखने की जरूरत नहीं है। ठीक है, चलिए अब उसके बाद यहाँ लेटेस्ट क्या हो रहा है, लेटेस्ट ये है कि अभी तक जो हमारे ट्रेडिशनल कार्बन डाइऑक्साइड के कन्वर्टर हुआ करते थे उसमें एनर्जी बहुत यूज होती थी। तो एक जगह आप कुछ नए प्रोडक्ट बनाने का निर्माण कर रहे हैं, दूसरी जगह आप एनर्जी का बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, तो ये कोई कॉस्ट बेनिफिट नहीं रहता था। लेकिन अभी ये जो न्यू रिएक्टर बना है ना, ये केवल सनलाइट में वर्क कर सकता है और आपको ईजिली बहुत कम समय में और इफेक्टिव तरीके से न्यू प्रोडक्ट बनाकर दे सकता है। तो ये इसके बेनिफिट्स थे। ठीक है, तो ये टॉपिक आपका यहाँ फिनिश हो जाता है। अब चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर, और नेक्स्ट टॉपिक है very short range air defence system और विशोराड। अब ये क्या है, देखिए ये एक प्रकार की शॉर्ट रेंज मिसाइल है और आप जानते हैं कि यूपीएससी के प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछे जाते रहे हैं मिसाइल सिस्टम से, तो हम उनको भी डिस्कस कर लेंगे अभी। तो ये न्यूज़ में क्यों है, पहले तो आप ये समझिए। रिसेंटली डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल ने डीआरडीओ के द्वारा बनाए गए very short range air defence system को आर्मी में शामिल कर लिया है। ठीक है, उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया है इसको। तो इन्फॉर्मेशन ये जरूर ध्यान रखिएगा, देखिए ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से। इसको डिजाइन एंड डेवलप किसने किया है, डीआरडीओ ने किया है। ओके, अब यहाँ पर पिक्चर में आप देख सकते हैं ये कुछ इस तरीके की होती है। ओके, अब देखिए आगे अगर हम कुछ यूपीएससी के Previous year question paper देखें तो 2018 में एक क्वेश्चन पूछा था। क्वेश्चन है terminal high altitude area defence, THAAD कभी-कभी न्यूज में रहता है, ये क्या है बेसिकली। अब इसका आंसर क्या है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। अब देखिए आप वीडियो को पॉज करके भी इसका आंसर दे सकते हैं, क्योंकि वीडियो के लास्ट में मैं आपको सभी के आंसर डिस्क्लोज कर दूंगा, ताकि कुछ एस्पिरेंट ऐसे हैं जो थोड़े, अ, लेजी टाइप के भी होते हैं, तो ऐसे में वो अगर आंसर फाइंड ना करते हों या फिर आपकी कहीं गलती हो जाती हो तो उसकी संभावना को भी मैं बिल्कुल ख़त्म कर दूंगा। तो आज मैं लास्ट में आपको इनके आंसर भी देने वाला हूँ। चलिए दूसरा क्वेश्चन एक और देखिए, देखिए अग्नि फोर मिसाइल से एक क्वेश्चन पूछा था 2014 में। अब यहाँ जो क्वेश्चन है अग्नि के बारे में, ये सरफेस टू सरफेस मिसाइल है, इसमें लिक्विड प्रोपेलेंट का यूज़ किया जाता है, इसकी रेंज के बारे में यहाँ लिखा हुआ है एक स्टेटमेंट। अब इसमें कौन सा सही है ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। और प्रीवियस लेक्चर्स जो हमारे हुए थे Science and Technology में, उसमें भी मैंने अग्नि फोर मिसाइल के बारे में आपको बताया था, तो इसका आंसर अब आपको पता होना ही चाहिए। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में वीडियो को रोक के बता दीजिएगा आंसर। चलिए अब बात करते हैं इसके बैकग्राउंड की, जो वेरी शॉर्ट रेंज मिसाइल है इसका क्या बैकग्राउंड है। आप जानते हैं चाइना के साथ हमारे क्लैशेस चलते रहते हैं। अभी रिसेंट में आपने देखा होगा कि इंडियन आर्मी ने पीट पीट कर जो है चाइनीज़ मिलिट्री को भगाया था। तो ऐसे में मिलिट्री स्टैंड ऑफ जो है वो दोनों देशों के बीच में चलता रहता है। और ईस्टर्न लद्दाख सेक्टर में जहां पर एलएसी है वहां पर ये चीज़ें ज़्यादा होती हैं। अब आपको मैं मैप पे दिखा देता हूं, जो एलएसी का क्षेत्र है वो लगभग ये आ जाता है आपका। अब ये लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल हो गया। यहां पर दोनों देशों की आर्मी के बीच कुछ ना कुछ गतिविधियां चलती रहती हैं। और पिछले साल हमने ये भी देखा था कि चाइना के द्वारा एयर के माध्यम से एलएसी को क्रॉस करने का प्रयास भी किया गया था। तो वो ऐसे हस्तक्षेप करते रहते हैं हमारे देश में। ओके, अब यहां देखिए ऐसे में ये मिसाइल जो शॉर्ट रेंज की है ये हमारे लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। ओके, अगर अब मान लीजिए कोई दुश्मन देश हमारी बाउंड्री में आ रहा है, एयर के माध्यम से आ रहा है, तो ऐसे में हम उसको उड़ाएंगे कैसे? अब या तो आप पूरी बड़ी मिसाइल का यूज़ करिए, वो हैवी होती हैं, लेकिन पहाड़ी क्षेत्रों में आप उसको डिप्लॉय नहीं कर सकते। ऐसे में शॉर्ट रेंज की मिसाइल्स आपको चाहिए होती हैं, इसीलिए हम इसको डेवलप कर रहे हैं। अभी तक हमारे पास जो मिसाइल रहती थी वो थी रशिया की इग्ला एम मिसाइल, ठीक है। अब ये आउटडेटेड हो चुकी है। एक टाइम पर आपके जो इक्विपमेंट्स होते हैं वो वो आउटडेटेड हो जाते हैं और लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के माध्यम से जो आपके दुश्मन देश हैं वो नई नई टेक्नोलॉजी का प्रयोग करते हैं। ऐसे में आपके ट्रेडिशनल और परंपरागत हथियार उसमें यूज नहीं किए जा सकते। तो हम 2018 से प्रयास कर रहे थे रशिया के साथ न्यू डिफेंस सिस्टम बनाने का, जिसका नाम है इग्ला एस। और इसके लिए हम विशोर्ड प्रोग्राम के माध्यम से, विशोराड प्रोग्राम के माध्यम से 1.5 बिलियन खर्च करने को भी रेडी थे। लेकिन 2008 के बाद से आप देखेंगे इस पर कुछ खास प्रगति नहीं हुई है। एक तो कोविड नाइन्टीन आ गया, उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा आर्थिक रूप से सभी देशों को नुकसान हुआ। और दूसरी चीज़, हम हमारे जो ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर हैं वो आत्मनिर्भर भारत पर काफ़ी ज़्यादा फोकस करते हैं। तो ऐसे में हम अब इस मिसाइल को बाहर से नहीं लेंगे, हम इसको खुद ही डेवलप करेंगे और इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है डीआरडीओ को। और डीआरडीओ इसको बखूबी परफॉर्म भी कर रहा है और उन्होंने हमें वेरी शॉर्ट रेंज की एक मिसाइल सिस्टम डेवलप डिलीवर भी कर दिया है। Okay, so that is very very interesting thing. और आत्मनिर्भर भारत का एक और डेटा आपको दे देता हूं यहाँ पे। लास्ट ईयर यानी 2022 में India का जो डिफेंस एक्सपोर्ट था, अब तो भारत डिफेंस का एक्सपोर्ट भी करने लगा है, वो लगभग 13,500 करोड़ रुपए था, ठीक है, या फिर आप कह सकते हैं लगभग 13,000 करोड़ रुपए था, ठीक है। तो ये एक डेटा है जिसको आप अगेन यूज़ कर सकते हैं, कहीं पर आपको आत्मनिर्भर भारत के रूप में लिखने को आ जाए या फिर डिफेंस से कोई क्वेश्चन आ जाए तो इस फैक्ट को भी आप यहाँ यूज़ कर सकते हैं। चलिए आगे इस मैप में कुछ लोकेशन भी देख लीजिए, जैसे लेह की लोकेशन यहाँ पर है, ओके, और लेह के ईस्टर्न साइड में आपको एलएसी देखने को मिलता है। तो इस तरीके का एक क्वेश्चन अगर आपको याद हो ज्योग्राफी में तो पूछा भी था कि जो सियाचिन ग्लेशियर है वो नुब्रा वैली के ऊपर है नॉर्थ में, ठीक है। तो सियाचिन आपको यहाँ देखने को मिल जाता है, नुब्रा वैली आपको यहाँ देखने को मिल जाती है। तो ये कुछ लोकेशन मैं आपको बता दे रहा हूँ जो कि आपको ध्यान में रखनी है।
चलिए नेक्स्ट, ये मिसाइल सिस्टम करता क्या है और ये एक्चुअल में है क्या? तो इसका ऑब्जेक्टिव होता है लो अल्टीट्यूड या फिर शॉर्ट रेंज में किसी भी एरियल थ्रेट को समाप्त करना। मान लीजिए आप किसी हिल एरिया में हैं, ठीक है, अब हिल एरिया में आपकी आर्मी यहाँ पर है और यहाँ कंडीशन जो है काफ़ी ज़्यादा हार्श हैं, कठिन है। ऐसे में अगर कोई एयर से आपके ऊपर अटैक करने की कोशिश करता है और आप इसको डिस्ट्रॉय करना चाहते हैं तो बड़ी मिसाइल्स के माध्यम से आप नहीं कर सकते, हैवी मिसाइल को यहाँ लगा नहीं सकते आप। ऐसे में शॉर्ट मिसाइल आपके काम आती है, तो शॉर्ट मिसाइल के माध्यम से आप इसको यहीं पर डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपकी सुरक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और विशोराड्स जो हैं वो man portable air defence system है। Man portable air defence system का मतलब होता है इसे कहीं भी आप इजीली इम्प्लांट कर सकते हैं, लगा सकते हैं। जैसे यहाँ पर आप देख रहे होंगे कंधे पर रख करके भी इसको लॉन्च किया जा सकता है और ये पूरी तरीके से इंडिजिनसली डेवलप्ड है, ठीक है। अब आगे ये India की कैसे हेल्प कर सकता है? देखिए, एक तो ये लाइट वेट है, दूसरा पोर्टेबल है, इसको आप कहीं भी कभी भी जरूरत पड़े तो इसको डिप्लॉय कर सकते हैं। लाइक एलएसी पर भी आप इसको डिप्लॉय कर सकते हैं माउंटेन एरिया में जहां बड़ी मिसाइल को डेवलप नहीं किया जा सकता। वहीं अगर आकाश मिसाइल की बात करें तो आकाश मिसाइल हालांकि शॉर्ट रेंज की मिसाइल तो है, सरफेस टू एयर मिसाइल है ये भी, लेकिन ये हैवी होती है और हैवी होने की वजह से आप इसको बहुत लंबे दूरी तक नहीं ले जा सकते, आप इसको पहाड़ी क्षेत्रों में नहीं लगा सकते, ठीक है। ऐसे में हमारे लिए ये शॉर्ट रेंज की मिसाइल काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। और ये जो शॉर्ट रेंज की मिसाइल है ना विशोराड जो हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, ये भी आपकी सरफेस टू एयर मिसाइल होती है। That is again a very important fact. तो प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से आपको ये भी ध्यान रखना है। चलिए अब मैं आप लोगों के साथ Previous year questions के आंसर डिस्कस कर देता हूं। अब ये जो क्वेश्चन था 2010 में जो यूपीएससी ने पूछा था हाइड्रोजन फ्यूल सेल पे, इसका आंसर होगा आपका H2O, क्योंकि हाइड्रोजन फ्यूल सेल अभी हमने हालांकि डिस्कस तो नहीं किया, लेकिन हम ग्रीन हाइड्रोजन के बारे में इतना सारा डिस्कशन कर रहे हैं। वहाँ पे मैंने आपको बताया कि हम लोग हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में ब्रेक डाउन कर देते हैं वाटर को, तो यहाँ पर जो एग्जॉस्ट निकलेगा वो H2O निकलेगा। यदि नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो 2018 का थर्ड वाला जो क्वेश्चन है इसमें आपका आंसर होगा it is an American anti missile system. Okay, और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है अग्नि फोर मिसाइल के बारे में, ये आपका आंसर आएगा यहाँ पर वन ओनली, ये surface to surface air missile है, बाकी इसमें लिक्विड प्रोपेलेंट का यूज़ नहीं किया जाता और इसकी जो डिस्टेंस है वो 7500 किलोमीटर नहीं होती। अब इसकी एक्चुअल डिस्टेंस क्या है इसके बारे में आप लोग रिसर्च करेंगे और मैंने एक लेक्चर में इसके बारे में आपको बताया हुआ भी है। तो इसकी रेंज कितनी है अग्नि फोर मिसाइल की, ये आप मुझे कमेंट में बताएंगे, ये आपका होमवर्क भी है, ठीक है। तो चलिए इस सेशन को यहाँ पर एंड करते हैं, मिलते हैं न्यू लेक्चर में न्यू टॉपिक्स के साथ। Thank you so much.